आप देख रहे हैं MK News इंडिया और मैं हूं आपके साथ इमरान खान। अभी हम उपस्थित हैं Forbesganj के Iqra Coaching center में। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहां पर कुछ बच्चे हैं जो यहां अ, यहां के शिक्षक से मिलने के लिए आए हुए हैं और उनके साथ यहां के उनके गार्जियन भी हैं जो वह भी मिलने के लिए आए हुए हैं। तो इसी बीच हम बात करते हैं यहाँ के बच्चों से कि कितना परसेंटेज लाए हैं और किस तरह से वह पढ़ाई किए और किस डिवीज़न से वह पास किए हैं। देखिए, ये सभी हैं जो Iqra Coaching center से आप लोग पढ़ाई करते हैं ना, तो कितना परसेंटेज लाए?
Ninety two percent.
92% लाए हुए हैं। तो किस तरह से आप लोग पढ़ाई किए हैं जो Iqra Coaching center में और 92% से आप पास किए हैं?
बेसिकली सर हमें सर के गाइडलाइन पे चले हैं और शुरुआत से सर हम पे मेहनत किए और हम सर के रूल को फॉलो करते चले और कड़ी मेहनत संघर्ष के साथ सर हमारा ये रहा और एग्ज़ाम उसके बाद अच्छा रिजल्ट आया।
जी।
बादल शर्मा।
बादल शर्मा, तो आपका कितना परसेंटेज?
Ninety two.
92% यानी आप दोनों सेम सेम है, नकल कर रहे थे क्या? जी नहीं नहीं, सेम सेम है।
ना।
देखिए 92% है और सेम सेम है, दोनों साथ बैठे हुए हैं, नकल तो नहीं किए हैं एक दूसरे को देख करके ऐसा कुछ?
मैं बहुत दूर था सर से।
एक्चुअली सर हमारी सीट बहुत ज़्यादा दूर भी थी और हर एक सब्जेक्ट के अनुसार हमें अलग अलग मार्क्स मिले हैं।
अच्छा,
अगर नकल करते तो हर एक चीज़ तो एक ही रहता और सेट भी हमारे।
परसेंटेज सेम है लेकिन सब्जेक्ट में अलग अलग है।
जी सर परसेंटेज सेम।
अच्छा, तो ये 92% लाए हैं। सबसे पहले MK News इंडिया की तरफ से भी आप सबों को बधाई कि जब टेंथ जो है, टेंथ तक जो है सभी सब्जेक्ट को मिला करके पढ़ाई करते हैं, लेकिन यहाँ से आपकी शाखाएं अलग हो जाएंगे और अलग-अलग शाखाएं बनाएंगे और उसके बाद सभी अपनी अपनी तैयारियां करेंगे, अपने अपने क्षेत्र में जाएंगे, अपने उद्देश्य को लेकर के आगे बढ़ेंगे। तो क्या उद्देश्य है आपका?
पहले तो इंटर साइंस से करेंगे फिर एनडीए का तैयारी।
जी। अच्छा जी, आपका क्या उद्देश्य है?
सर हम नीट करना चाह रहे हैं पहले इंटर कर ले उसके बाद नीट के लिए हम प्रिपरेशन करेंगे।
अच्छा, इस तरह से जो अभी रिजल्ट आपका मैट्रिक में आया है, तो इंटर में भी इस तरह का रिजल्ट आप अपने गार्जियन को दिखा पाएंगे?
हाँ सर हम इसका पूरे प्रयास करेंगे और हम हमेशा सर के लिंक में रहेंगे क्योंकि सर मेहनत करवाने जानते हैं और हम मेहनत करते हैं तो सर के लिंक में रहेंगे तो ज़रूर ऐसा हम फिर कर पाएँगे।
जी।
इसके लिए मुझे कड़ी मेहनत भी करनी पड़ी तो मैं करूँगा सर।
क्या नाम हुआ आपका?
आवेज अली.
क्या?
आवेज अली.
आवेज़ अली। तो आप कितना परसेंटेज से आप पास किए हैं? आप 88% से।
Eighty eight.
कहाँ घर हुआ आपका?
Training school चौक Forbesganj.
Forbesganj में। तो क्या लक्ष्य है आपका और ये आप यहाँ से जो पास किए हैं तो क्या कुछ कहना चाहेंगे?
मेरा लक्ष्य है कि हम इंटर करेंगे यहीं से और नीट निकालने का कोशिश करेंगे और डॉक्टर बनना चाहेंगे।
जी। जी। डॉक्टर बनना चाहते हैं भविष्य में।
अलीगढ़ का भी तैयारी कर रहे हैं हम।
जी।
किशनगंज से हम आए यहाँ पे।
जी।
किशनगंज में हमको सर तुरंत बताया, हम तुरंत आए।
अच्छा अच्छा।
तो वहीं पे कोचिंग कर रहे हैं, वहीं से तैयारी कर रहे हैं अभी आए।
तो ये जो अभी 88% लाए हैं, ख़ास करके मैं बात करूं कि परसेंटेज चाहे जो भी हो, अगर आप फर्स्ट आते हैं तो ये भी बहुत बड़े मायने रखती है और ख़ास करके एक लक्ष्य होता है किसी भी स्टूडेंट का, तो गार्जियन किस तरह से सपोर्ट कर पाते हैं?
कैसा सपोर्ट है गार्जियन का?
गार्जियन का तो अच्छा सपोर्ट है।
जी।
सर हम लोग को रात रात भर भर दिन बुलाते थे तो तो गार्जियन भी बोलते थे कि जाओ पढ़ो क्या करेगा पढ़ पढ़ना ही है खाली।
जी। जी। और भी हैं, इनसे हम बात करते हैं। बैठ जाइए आप लोग। क्या नाम हुआ आपका?
किशोर कुमार।
किशोर कुमार। तो आप भी फ़र्स्ट डिवीज़न से पास किए हैं, कहाँ से पढ़े हैं?
Yes sir. यहीं पे Iqra coaching centre.
Iqra coaching centre में। क्या कहना चाहेंगे, आप फ़र्स्ट डिवीज़न से पास किए हैं मैट्रिक को लेकर के, और आगे आपकी क्या तैयारियां हैं, क्या कुछ करना चाहते हैं?
आगे हम इंजीनियरिंग करना चाहते हैं।
जी। आपका क्या नाम हुआ?
मोहम्मद इकबाल।
मोहम्मद इकबाल। आप क्या कुछ करना चाहते हैं?
हम आगे पहले अभी साइंस से इंटर करेंगे उसके बाद नीट निकालेंगे।
ये मैं बात करूं कि जब टेंथ का एग्ज़ाम होता है तो सभी बच्चे सभी सब्जेक्ट की तैयारियां करते हैं, उसके बाद जो है टेंथ का एग्ज़ाम देते हैं, उसके बाद रिज़ल्ट जैसा होता है फिर स्टूडेंट खुद तय करते हैं कि हमें क्या कुछ करना है। कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो बचपन से ही उनकी ख्वाहिश होती है कि मुझे क्या कुछ करना है। बैठ जाइए आप लोग। तो उसको लेकर के गार्जियन का कितना सपोर्ट होता है, गार्जियन उनको किस तरह से सपोर्ट कर पाते हैं और बच्चे कितने लगनशील होते हैं, मेहनती होते हैं, कितना लेबोरियस है, उसके उस पर निर्भर करता है। खास करके मैं बात करूं कि यहाँ पे और गार्जियन भी है, इनसे भी हम बात करते हैं। क्या नाम हुआ सर आपका?
मेरा नाम दीपू कुमार हो गया।
तो आपको कैसा लगा होगा कि जब आपके बच्चे अच्छे परफॉर्मेंस किए, फ़र्स्ट डिवीज़न आए, तो आपको जब मालूम हुआ तो कैसा लगा आपको?
हमें तो बहुत अच्छा लगा।
जी।
और इसमें खास करके मैं सर की बात करूँगा, शफ़ीक सर का।
जी। जी।
इसका पूरा सहयोग रहा हमारे बच्चे के ऊपर और सारे रास्ते उसी ने दिखाए और अभी।
जी। क्या कहेंगे, आपके बच्चे भी पास किए हैं तो कितना खुशी है आपको? और जी।
हमको बहुत खुशी है मेरे बच्चे और उसका सर बहुत अच्छा योगदान निभाए हैं मेरे बच्चे के पीछे।
जी। तो Iqra Coaching Center में यहाँ से बच्चे आपके पढ़ाई करके फ़र्स्ट डिवीज़न आया है, तो कैसा लग रहा है आप लोगों को, कैसा महसूस हो रहा है?
हमको बहुत अच्छा महसूस हो रहा है।
जी।
हाँ अच्छा लग रहा है।
अच्छा लग रहा है। आपका क्या नाम हुआ?
मेरा सुलेखा कुमार।
आपके भी बच्चे हैं यहाँ?
हाँ बाद बादल कुमार शर्मा।
क्या नाम है उनका? मदन कुमार। कौन डिवीज़न से?
बादल कुमार
बादल कुमार। बादल कुमार शर्मा जो 92 परसेंट लाए हुए हैं। देखिए अभी हमने जिनसे बात किया है बादल कुमार शर्मा से, ये उनकी माता श्री हैं और 92 परसेंट लाए हुए हैं जो इस बार बोर्ड के एग्ज़ाम में, और ख़ास करके Forbesganj के लिए और ज़िला के लिए भी बहुत खुशी की बात है। लेकिन और भी मेहनत करते हैं तो कभी स्टेट टॉपर भी बन सकते थे। यहाँ से आप Iqra Coaching Center में कब से पढ़ाई कर रहे हैं आपके बच्चे?
आठ से।
आठवां क्लास से।
हम्म।
कैसा महसूस हो रहा है आपके बच्चे फ़र्स्ट डिवीज़न आए हैं, 92 परसेंट लाए हुए हैं?
बहुत अच्छा।
बहुत अच्छा।
फर्नीचर का काम करते
फर्नीचर का काम करते हैं। तो ये जो बादल कुमार के पिता हुए आप, तो बादल जो है 92 परसेंट लाए हैं और ख़ास करके उनकी जो तैयारियां हैं वो आपको तो रिज़ल्ट दे दिए हैं, लेकिन आपका रिज़ल्ट कैसा रहेगा जो आगे उनके भविष्य को लेकर के आप लोग क्या सोच रहे हैं?
हैं। जो करना चाहता है हम मदद करेंगे उसका।
जी।
जो जो करे हम तो मदद करने के लिए ही तैयार हैं।
हर कोई गार्जियन है, चाहते हैं कि मेरे बच्चे भविष्य में बेहतर कुछ करें और कुछ करें, उसको लेकर करके वो तैयारियां करते हैं और गार्जियन उनको सपोर्ट करते हैं। खास करके रूरल क्षेत्र में एक मायने रखती है कि एजुकेशन को लेकर के बेहतर कोचिंग संस्थान नहीं होता है, जिससे कि बच्चे कुछ नहीं कर पाते हैं, अच्छा रिजल्ट नहीं दे पाते हैं। लेकिन बात Forbesganj की होती है तो यहाँ हम Iqra Coaching Center में हैं। Iqra Coaching Center के डायरेक्टर हैं मोहम्मद शफीक जी। उनसे जो हमने बात किया है, उनका मानना है कि यहाँ से 80% स्टूडेंट यहाँ से जो प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण प्राप्त किए हैं और बाकी जो है सेकेंड है और थर्ड है। फेल की बात करें तो एक भी यहाँ से नहीं है। तो ये एक उपलब्धि है कोचिंग का भी और उनके शिक्षकों का भी और बच्चों का भी और बच्चों का गार्जियन का भी। और भी हैं, इनसे हम बात करते हैं। क्या नाम हुआ आपका मैडम?
गज़ाला परवीन।
गजाला परवीन। आ, आपके भी बच्चे हैं?
जी, सूफिया नाज़ है नाम उसका।
सूफिया नाज। तो कौन डिवीज़न से पास की?
फ़र्स्ट डिवीज़न से।
डिवीज़न से।
जी।
तो आपका क्या नाम? सूफिया नाज।
सूफिया नाज।
तो ये आप जो Iqra Coaching Center में पढ़ाई किए, कैसा आप महसूस कर रहे हैं? यहाँ पे किस तरह का आपको पढ़ाई किए तो कैसा आपको यहाँ सपोर्ट मिला?
यहाँ हम पढ़ाई किए तो हमको बहुत सपोर्ट मिला सर की तरफ से। वो हमको हमेशा बोलते थे कि पढ़ो तुम बहुत अच्छा कर सकती है और यही सब था सर।
जी।
हमको हमेशा सपोर्ट करते रहते थे, हमेशा बताते रहते थे पढ़ाई के बारे में।
तो आगे क्या कुछ करना चाहते हैं?
आगे डॉक्टर बनना चाहते हैं।
डॉक्टर बनना चाहते हैं। आपका क्या नाम हुआ?
कुमारी।
कुमारी। आप क्या कुछ करना चाहते हैं?
टीचर बनना चाहते हैं।
टीचर बनना चाहते हैं। तो टीचर बनने के लिए जो है अभी से तैयारियां आपकी चल रही है, पहले से ही ठान रखे हैं कि टीचर बनना है। चलिए, बच्चों को सिखाना पढ़ाना है ना।
पहले से ठान ले। हाँ।
आपका मैडम?
माला देवी।
माला देवी, आपकी बच्ची हैं जो शिक्षिका बनना चाहती है, तो कैसा सपोर्ट आपका रहेगा और क-, क्या लग रहा है कि वो बन पाएंगे?
सपोर्ट हम करेंगे जो करना चाहती है उसके साथ है हम लोग।
जी। तो और भी हैं गार्जियन हैं, उनसे भी हम बात करते हैं। क्या नाम हुआ सर आपका?
आमिर अली।
आमिर अली। आपके बच्चे हैं जो जी, तो अ, उनका अ, अलीगढ़ जाने का सोच रहे हैं, कैसा स्टूडेंट है वो, किस तरह से बचपन में कैसा तैयारी कर रहे थे?
जी आमिर अली। शुरू से ही अच्छा तैयारी कर रहा था।
अच्छा तैयारी।
हाँ।
क्या सपोर्ट रहेगा आप लोग अगर बच्चों को इस तरह से अगर अ, अच्छा अंक लाते हैं, बेहतर परफॉर्मेंस करते हैं, क्या करते हैं आप?
ये बिजनेस करते हैं।
बिजनेस करते हैं, कहाँ? यहीं Forbesganj में।
Forbesganj में।
तो अ, इसमें बिजनेस करते हुए बच्चों के प्रति आप लोग अ, समय निकाल पाते हैं?
हाँ बिल्कुल निकाल पाते हैं।
निकाल पाते हैं।
जी।
तो जिसको लेकर के रिजल्ट जो आया है, क्या कहेंगे इसको लेकर आप?
बहुत अच्छा रिजल्ट आया है।
जी।
इकरा कोचिंग में पढ़ता था।
जी।
बहुत मेहनत करवाया सर।
जी जी। क्या नाम हुआ आप?
रिमझिम कुमारी।
रिमझिम कुमारी। तो आपका कौन डिवीज़न है?
First division.
First division है। तो क्या अ, फ़र्स्ट डिवीज़न आए हैं आप, आगे क्या तैयारियां करना चाहते हैं, कैसी पढ़ाई करना चाहते हैं, किस क्षेत्र में जाना चाहते हैं?
अभी तो फिलहाल आईएससी कर रहे हैं और नीट की तैयारी करना है।
जी। अच्छा, नीट का तैयारी करना है।
या।
चलिए, आपका मैडम क्या नाम हुआ?
सीता देवी।
देखिए सीता देवी जी, आप, आपकी बच्ची हैं जो बेहतर अंक लाई हैं और फ़र्स्ट डिवीज़न से पास की है मैट्रिक में, तो लड़कियों को खास करके बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है कि पढ़ने में जाने में दिक्कत होती है या उनके कई सारे चीज़ हैं जिसको लेकर के गार्जियन उनको आगे नहीं पढ़ाना चाहते हैं, लेकिन आपकी बच्ची हैं जो नीट करना चाहती हैं तो कैसा सपोर्ट आप लोग करना चाह रहे हैं?
ना सर ये जहाँ तक जाएगी हम इसका सपोर्ट में हैं।
जी।
हाँ ये जो पढ़ना चाहेगी पढ़ सकती है जहाँ जाएगी उसको भेजेंगे।
जी।
आजकल लड़का लड़की में कोई अंतर नहीं है।
जी।
लड़का भी पढ़ लिख के बड़ा आदमी बन सकता है लड़की भी पढ़ लिख के बड़ा आदमी बन सकता है।
जी। यही कहा जाता है कि लड़के हो या लड़कियाँ, कब कोई किसी से कम नहीं है और ख़ास करके अभी लड़कियाँ लड़कों से भी कम नहीं है, पीछे नहीं है। चाहे जिस तरह के जैसा भी रिज़ल्ट हो उसको लेकर के बेहतर परफॉर्मेंस दिखाती है, अपने आप को साबित करती है और मेहनत करती है, अपनी मेहनत के बल पर रिज़ल्ट लाती हैं और गार्जियन जो उनसे खुश होते हैं और बच्चियों को आगे बढ़ने का भी मौका मिलता है। तो ये जो प्रथम सीढ़ी, फर्स्ट सीढ़ी है जो किसी के भविष्य को लेकर के, बच्चों को भविष्य के लेकर के ये मैट्रिक का एग्ज़ाम जो होता है, ख़ास करके बोर्ड का एग्ज़ाम, खुद को साबित करने का समय होता है, खुद को परखने का समय होता है और वो किस क्षेत्र में जाना चाहते हैं यहीं से अपना एम बनाते हैं और उसी क्षेत्र में तैयारी करते हैं और भविष्य में कुछ करते हैं, भविष्य में कुछ बनते हैं। तो फिलहाल ये देखना होता है गार्जियन को भी कि हमें जो बच्चों को किस शिक्षक के पास दे रहे हैं, कैसे संस्थान में दे रहे हैं, वहाँ का डिसिप्लिन क्या है, वहाँ की एजुकेशन क्या है और वहाँ के परफॉर्मेंस पीछे का क्या है, भविष्य का क्या है और वो क्या कुछ कर सकते हैं। तो ये अहम होता है खास करके गार्जियन के लिए। तो Iqra Coaching center में हम उपस्थित हैं और मैं बात करूं Iqra Coaching center का, तो यहाँ से 80% स्टूडेंट जो फ़र्स्ट डिवीज़न आए हैं, बाकी जो है सभी है बेहतर रिजल्ट लाए हैं, अपने गार्जियन को दिखाए हैं कुछ करने का और भविष्य में कुछ बनने का ठान रखा है। तो यह वक्त बताएगा कि कौन क्षेत्र में कौन जाते हैं, क्या कुछ कर पाते हैं। तो अभी हमारे साथ बात करने के लिए तैयार है Iqra Coaching center के डायरेक्टर मोहम्मद शफीक जी। तो MK News इंडिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत शुक्रिया।
Iqra Coaching center में खास करके मेरा पहला सवाल होगा शफीक जी कि कब से यह कोचिंग सेंटर आप चला रहे हैं?
2017 से ये कोचिंग सेंटर चल रही है और अभी लगभग उसको पाँच छः साल होने जा रहा।
जी जी। तो कितने से कितने तक के बच्चों को पढ़ाई यहाँ करवाते हैं, किस क्लास से किस क्लास तक की पढ़ाई?
Six to tenth Bihar board है और उसके अलावा जो है inter arts class eleven twelfth ये हमारे यहाँ चल रही है।
जी। बात करें कि टेंथ का, तो इस बार बोर्ड का एग्ज़ाम हुआ है, बोर्ड का एग्ज़ाम में आपके कोचिंग सेंटर से कितने टोटल जो बोर्ड के एग्ज़ाम में है, कितने बच्चे यहाँ नामांकित हैं, कितने बच्चे यहाँ पढ़ाई कर रहे थे?
मेरे यहाँ से 2023 में मैट्रिक के लगभग सौ प्लस स्टूडेंट थे।
जी।
और सौ प्लस स्टूडेंट में लगभग एट्टी स्टूडेंट जो है प्रथम श्रेणी से पास किए हैं और
यानी यूँ कहें कि 80 परसेंट स्टूडेंट यहाँ से प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हुए हैं।
बिल्कुल और बाकी जो बीस पच्चीस बचता है वो फर्स्ट सेकेंड और थर्ड जी से उत्तीर्ण हुए हैं।
जी। अच्छा आ, कोई ऐसे बच्चे भी हैं जो यहाँ से फेल हुए हैं?
जी बिल्कुल नहीं, एक भी बच्चे यहाँ से फेल नहीं हुए।
ये लगभग पाँच सालों का आपका सफ़र है और कई सारे यहाँ बच्चे यहाँ से आपके यहाँ से पढ़ाई किए होंगे और पास किए हैं और अनेकों क्षेत्र में गए होंगे। तो किस तरह से आप तैयारियाँ करवाते हैं जो बच्चे आप कह रहे हैं कि यहाँ से फेल एक भी बच्चे नहीं हुए हैं, तो आप क्या सेलेक्टेड बच्चों को ही पढ़ाते हैं या किस तरह से एडमिशन यहाँ पर लेते हैं बच्चों का?
यहाँ पे सर हर तरह के बच्चों का एडमिशन लिया जाता है और आपने कहा कि सिलेक्टेड बच्चों को पढ़ाते हैं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है।
जी। जी।
2017 से लेके अब तक जो है इस शहर के अंदर बेहतरीन रिज़ल्ट देने वाली कोचिंग संस्थान है।
जी।
अगर 2021 की बात करें तो 2021 में भी हमारे यहाँ से 93 परसेंट फ़रहत परवीन लाई थी, जो पटना बोर्ड भी गई थी, इंटरव्यू दे के आई थी वो।
जी।
उसके अलावा जो है अगर 2022 की बात करें तो उसमें भी ज़बरदस्त रिज़ल्ट आया आया है बच्चों का।
जी।
और 2023 में अगर बात करें तो यहाँ भी बेहतरीन रिज़ल्ट, बेहतरीन परफॉर्मेंस रहा Iqra Coaching center का।
जी।
तो अमूमन हम ये कह सकते हैं कि हर साल बेहतरीन रिज़ल्ट यहाँ से दिया जाता है और मेहनत होता है बच्चों पे और अच्छा रिज़ल्ट आता है।
तो क्या ये कारण क्या है, ये जो बेहतर रिज़ल्ट आ रहा है और बच्चों के प्रति किस तरह से उनको तैयारियाँ करवाते हैं जो इतना बेहतर रिज़ल्ट आ पाता है?
जी, इनकी तैयारी जो है सबसे बड़ी बात क्या है कि क्लासेस में अच्छा खासा टाइम दिया जाता है और यहाँ पे अगर क्लास टेंथ की बात करें तो हमारे यहाँ लगभग क्लास टेंथ के बच्चों को पढ़ाने के लिए लगभग एट टीचर हैं, आठ टीचर रहते हैं।
जी। जी।
और इनकी जो है तैयारी के पीछे सबसे बड़ा रीज़न कारण ये है, अच्छे रिज़ल्ट का कारण ये है कि जो है रेगुलर यहाँ पे टेस्ट होता रहता है, हर पंद्रह दिन पे टेस्ट होता है।
जी। जी।
और टेस्ट की कॉपीज़ जो है पेरेंट्स को दिया जाता है, उनको बताया जाता है कि आपके बच्चे जो हैं इस तरीके से आगे बढ़ रहे हैं, इस तरीके से पीछे हो रहे हैं।
आ, ये कहें कि टू वीक पर आप टेस्ट लेते हैं और जो कमज़ोर बच्चे हैं गार्जियन को बताते हैं, उस हिसाब से गार्जियन उसके ऊपर ताकीद करते हैं। तो ये जो आपका जो संस्थान है, कोचिंग संस्थान जो Iqra Coaching center, इसका कंस्ट्रक्शन कुछ खास नहीं है, इतना कम जगह में इतने ज़्यादा बच्चे पढ़ते हैं, तो इसका क्या वजह है, यहाँ पे दिक्कत होती होगी, किस तरह से पढ़ा पाते हैं यहाँ?
जी, थोड़ी बहुत परेशानी होती है, लेकिन अगर कंस्ट्रक्शन की बात करें तो कंस्ट्रक्शन अगर बहुत बेहतरीन कर दिया जाए, अगर मेहनत नहीं हो तो उनका कोई फ़ायदा नहीं होता है।
जी।
कंस्ट्रक्शन से रिज़ल्ट नहीं आता है, रिज़ल्ट मेहनत से आता है।
जी।
अब रिज़ल्ट मेहनत से बनता है, अगर मेहनत कहीं पे भी हो तो कहीं से भी रिज़ल्ट हो सकती है।
जी।
तो यही रीज़न है। तो यहाँ पे मेहनत का नतीजा निकलता है सर और बच्चे बेहतर कर पाते हैं।
जी बिल्कुल। तो आपने सुना मोहम्मद शफीक जी को जो Iqra Coaching center के डायरेक्टर है, इनका मानना है कि कंस्ट्रक्शन कुछ भी हो, बिल्डिंग बहुत बड़ा बना लेने से कुछ भी नहीं होता है, बच्चों के ऊपर मेहनत हम कितना करते हैं ये मायने रखती है और यही एक रिज़ल्ट का रूप लेता है। अगर हम बच्चों पर बेहतर तरीके से ध्यान देते हैं, उसको पढ़ाते हैं और जो भी उनका टेस्ट लेते हैं या वीकली हो या मंथली टेस्ट हो, इस तरह से हम लेते हैं और उसके अंदर जो खामियां हैं उसको हम पूरा करते हैं तो बच्चे बेहतर रिजल्ट दे पाते हैं। तो यही कारण है कि यहाँ से लगभग जो भी होते हैं बच्चे यहाँ पढ़ाई करते हैं, 80% स्टूडेंट है कि इस बार बोर्ड के एग्ज़ाम में Iqra Coaching center से फ़र्स्ट डिवीज़न से पास किए हैं और बाकी जो है सेकंड है और थर्ड है। फिलहाल इतना ही, बने रहे MK News इंडिया के साथ। इमरान खान, ब्यूरो रिपोर्ट, बिहार।